आज हम बनाएंगे एक बहुत ही Tasty और हेल्दी नाश्ता जो सुबह आप भागा दौड़ी में जल्दी जल्दी तैयार कर सकते हो और शाम को भी छोटी छोटी भूख के लिए ये बना के खा सकते हो, बच्चों के टिफ़िन में डाल सकते हो। बहुत ही Tasty है और बनाना बहुत आसान है। चलिए बनाना स्टार्ट करें और आपको बहुत पसंद आएगा। हमने लिया है एक कप पोहा और एक कप सूजी। और सबसे पहले हम सूजी और पोहा को मिक्सी में डाल के थोड़ा सा पीस लेंगे, महीन कर लेंगे। और ये मिक्सी जार है, इसमें हम ऐड कर देंगे पोहा। और ये पोहा है, एक कप लिया है मैंने, और ये एक कप सूजी। दोनों को मिक्सी में चला के थोड़ा सा महीन कर लेंगे। ये देखिए, हमने इसको आ, थोड़ा सा मिक्सी में घुमा के पाउडर कर लिया है। हम लेंगे एक मिक्सिंग बोल और इसमें ऐड कर देंगे आधा कप दही। ये दही थोड़ा सा खट्टा है, मैं और दही को थोड़ा सा फेंट लेंगे। और फेंटने के बाद हम इसमें जो पाउडर बनाया था सूजी और पोहा का, इसको मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा पानी डाल देंगे। जितना पानी ज़रूरत है इतना पानी डाल डालना है आपको। ये देखिए, पानी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। ये देखिए, हमने मिक्स कर लिया है और पानी अभी थोड़ा और ज़रूरत पड़ेगा तो मैंने पानी डाल दिया है। और इसको अभी ढक के दस एक मिनट के लिए हम रख देंगे। और ये रेस्ट पे जितना पानी ये सूजी भी फूल जाएगा और पोहा भी। हम एक वेजिटेबल का मिश्रण बनाएंगे। उसके लिए हमने गैस पे कढ़ाई रख दिया है, पैन रख दिया है और पैन में एक चम्मच ऑयल डाल दिया है। थोड़ा सा सरसों, काले सरसों, करी पत्ता डाल के भून लेंगे। ये मैंने आठ दस करी पत्ता डाला है और डालने के बाद भून लेंगे। और इसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ एक छोटी प्याज जो मैंने बारीक बारीक काट लिया है और काट के इसको भी भून लेंगे। इन प्याज का जो कच्चापन है उसको दूर करना है। और इसके बाद हम ऐड कर देंगे ये ग्रेटेड अदरक और दो हरी मिर्च काट के डाला है, इसको भी हम भून लेंगे अच्छे से। और इसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ मटर। ये दो टेबल स्पून मटर है। मटर को भी हम इस तरह से भून लेंगे और इसको नरम होने तक। और इसके बाद मैं ऐड करूँगी इसमें और सब्ज़ी, जैसे मैंने कॉर्न डाला है इसमें और ग्रेटेड गाजर, और इसको भी थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करके इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। और इसके बाद मैं हाफ़ टी स्पून से कम एक पिंच मैंने डाला है ये हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने के बाद मैं, मैंने, मैं डाल रही हूँ इसमें लाल मिर्च पाउडर। मिर्च अपने पसंद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके बाद मैं डाल रही हूँ घर का पिसा हुआ मसाला, सब्ज़ी मसाला है ये, और इसको अच्छे से सौटे कर लेंगे मसाले के साथ। और इसके बाद हम इसको गैस बंद करके इस मिश्रण को हमने जो बैटर बनाया उसमें ऐड करेंगे। अभी हम ये वेजिटेबल मिक्स, मिश्रण को इस बैटर में डाल देंगे और डाल के मिक्स कर लेंगे इसके साथ, बैटर के साथ। ये देखिए, ये बहुत ही Tasty है। बच्चों को आप सब्ज़ी खिलाने का एक बहुत ही अच्छा तरीका है। आप इसको बनाइए इस तरह से। और हमने बैटर में नमक नहीं डाला था, लेकिन सब्ज़ी जो बनाया था मिश्रण उसमें डाला था। अभी हम नमक डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। हरा धनिया को भी इसके साथ मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम ऐड कर देंगे इसमें थोड़ा सा बैटर को फुलाने के लिए इनो। ये इनो फ्रूटी फ्लेवर है और ये हाफ टी स्पून लिया है मैंने। और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी, एक एक टीस्पून। और इसके बाद हम इसको मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद ज़्यादा देर नहीं रखेंगे। अभी हम इसका जो नाश्ता बनाना शुरू करेंगे। गैस पे कढ़ाई रख लेंगे और थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। ऑयल डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे ये बैटर। और बैटर आप दो चम्मच डालें, मैं दो चम्मच डाल रही हूँ। इसके बाद हम इसको बिल्कुल लो फ्लेम में करके कवर कर देंगे ताकि इसका भाप बने और भाप में इस, ये पक जाए, कुक हो जाए। और इस तरह से हम एक बार खोल के देखेंगे दो तीन मिनट के बाद। और ये देखिए, ये कुक हो गया है एक साइड से और हम पलट देंगे। पलट के फिर दोबारा कवर कर देंगे और ये दो तीन मिनट के लिए इसको भी कुक होने देंगे। इसके बाद ये देखिए, हम दोबारा ये पलट के देख रहे हैं, ये हो गया है। अभी हम इसको निकाल लेंगे। इस प्रोसीड्योर को अप्लाई करके हम दूसरा भी बना लेंगे इस तरह से। और इस तरह से दो चम्मच हम बैटर डाल देंगे। बैटर डाल के इसको पकने देंगे और इस तरह से कवर कर देंगे। कवर करने के बाद ये देखिए मैं कवर कर रही हूँ। ये कवर करके फिर कुक होने देंगे, ये भाप बन जाए ऐसे कवर करने से। और ये देखिए ये कुक हो गया है, कितना बढ़िया कलर आया हुआ है और खाने के लिए बहुत ही Tasty है। आप सुबह सुबह आप बनाइए, आप बच्चों के टिफ़िन के लिए भी बना सकते हैं चेंज करके। ये देखिए ये बन गया है। अभी अभी हम इसको निकाल लेंगे। ये हमने बना के तैयार कर लिया है और ये देखिए कितना बढ़िया बना हुआ है और खाने के लिए बहुत ही Tasty है। हम अभी इसको काट करके दिखा रहे हैं। आप देखिए ये कितना बढ़िया से कुक हुआ हुआ है और ये देखिए सब्जी से भरा हुआ है और खाने के लिए बहुत ही Tasty है और बनाना बहुत आसान है। हम इस तरह से प्लेट में सजा लेंगे, सर्व करेंगे प्लेट में इस तरह से डाल के। और इसके साथ आप हरी चटनी और टोमेटो केचप जो भी आपको पसंद है आप उसके साथ आप सर्व कर सकते हैं। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलूँगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्ते, बाय बाय।